नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम गुलशन सिंह है और मैं आपको बता दूं, मैं एसएससी सीजीएल 2020 में सेलेक्टेड हूं और यहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि एसएससी जीडी का एग्ज़ाम जो कि आपका जनवरी के महीने में शेड्यूल है, तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं। देखिए, आप सबसे पहले एग्ज़ाम को समझेंगे और एग्ज़ाम का पैटर्न समझेंगे कैसे होता है, क्या चीज़ें आती हैं, तो आपको थोड़ी सी और इसमें हेल्प मिलेगी। एसएससी क्या करता है, एसएससी अपने प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन को, प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं। तो आपको मैं कंप्लीट स्ट्रैटेजी बताऊंगा। देखिए, अभी आप लोगों को क्या करना है, अभी आपको आपके पास कुछ समय है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सारे चैप्टर्स को पढ़ेंगे। जैसे हम लोग भी आपको पढ़ा रहे हैं, फौजी बैच में भी आपको पढ़ाया जा रहा है, तो आप वहाँ से सारे चैप्टर पढ़ेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, कोई भी एक प्रीवियस ईयर की बुक ले लेंगे। आपको मार्केट में बहुत सारी बुक मिल जाएंगी, उसमें से कोई भी बुक ले लीजिए जिसमें एसएससी के सवाल हो। और सबसे पहले आपको यहाँ पे सिर्फ अर्थमेटिक ही पढ़ना है। अगर मैं Maths की बात करूँ तो Maths में आपको सिर्फ अर्थमेटिक पढ़ना है। आप कोई भी बुक लेंगे, उससे क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को आप लोग सॉल्व करेंगे। तो आपको पढ़ना भी है, साथ में प्रैक्टिस भी करना है, क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ा जो आपका फैक्टर पड़ता है वो टाइम का पड़ता है। सवाल आप सब कर सकते हैं, लेकिन उस टाइम के अंदर कैसे करेंगे ये सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। और वो कैसे होगा उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना होगा। तो ये आपका मैथ का रहेगा, आप चैप्टर को साथ में पढ़ेंगे और उसके साथ में सवालों को लगाएंगे। रीजनिंग में भी आपको यही करना है। रीजनिंग आपका एक बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आपके 20 क्वेश्चन आ रहे हैं ना, तो आप इसमें समझिए कि 20 में 20 भी कर सकते हैं। अगर बहुत अच्छे से पढ़े हैं तो 20 में 20 कर लेंगे, लेकिन टाइम के अंदर कैसे करेंगे उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना होगा। हिंदी का पोर्शन जो है, हिंदी आपको पता है काफ़ी आसान होता है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है। आपके यहाँ पे दो तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जैसे रीजनिंग है और हिंदी है, ये बहुत ही स्कोरिंग है। यहाँ पे आप अप्रोच करेंगे तो 20 में 20 स्कोर कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट तरीका क्या है, प्रीवियस ईयर में जो भी पेपर हुआ है ना, जहाँ भी आपको मिल जाए रीजनिंग के सवाल, हिंदी के सवाल, खासकर एसएससी के एग्जाम में, उन सबको आप लोग एकदम रट जाइए। जितना पढ़ सकते हैं, जितना प्रैक्टिस कर सकते हैं, उतना प्रैक्टिस करिए। इसके बाद आपका जीएस आएगा, तो जीएस के पोर्शन में कोई भी श्योर नहीं होता है कहाँ से क्वेश्चन आता है, लेकिन उसके बाद भी कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं जो आपको करनी पड़ेंगी। जैसे आपको हिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा, जियोग्राफी, पॉलिटी और इसके साथ स्टैटिक पढ़ना पड़ेगा, करंट अफेयर पढ़ना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी, क्योंकि हो सकता है यहीं से सवाल आ जाए। कभी-कभी क्या होता है आपका यहाँ से सवाल आ जाता है, कभी-कभी इधर-उधर की चीज़ें आती हैं। तो लेकिन हमें तैयार रहना होगा, ताकि मान लीजिए अगर आसान सवाल ही आ जाए तो उसको आप लोग कैसे करेंगे, ये चीज़ें आपको देखनी होंगी। ठीक, तो आपका यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं भी बताऊं, अगर मैंने एसएससी निकाला है तो मेरे पीछे बस एक यही रीज़न था, मैंने पढ़ाई नहीं छोड़ी है।
मैं अगर पढ़ा हूँ तो मैं लगातार पढ़ा हूँ, रोज़ पढ़ा हूँ और डेली सबसे ज़्यादा आप जितना पढ़ते हैं, अगर आप तीन घंटा क्लास कर रहे हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप तीन से चार घंटा प्रैक्टिस भी करें, क्योंकि प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट है। ये गेम है प्रैक्टिस का। आपको समय के अंदर चीज़ों को ख़त्म करना है। क्वेश्चन आपके आसान आते हैं, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आता है। अगर नहीं पढ़े हैं तो आपके लिए सारी चीज़ें टफ है, अगर पढ़े हैं तो आपके लिए सारी चीज़ें आसान हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बेसिक से चीज़ें करनी है। जैसे हम लोग फौजी बैच में करा रहे हैं, एकदम बेसिक से आपको सारी चीज़ें करा रहे हैं। और इसके साथ आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, खुद से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि प्रैक्टिस तो बच्चा ही करता है, टीचर आपको पढ़ा सकता है, बता सकता है, प्रैक्टिस आप लोगों को करना होता है। तो पढ़ने के अपने समय को बढ़ा दीजिए। लास्ट के दो महीने बचे हैं, लास्ट क्या शुरुआत में ही आपको दो महीने का समय ही मिला है, तो दो महीने में आप बहुत ही अच्छी तैयारी कर सकते हैं। मतलब सिलेक्शन एकदम अपना हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित कर सकते हैं। सिर्फ आप डेली रेगुलर रहें क्लास में और साथ में आप रोज़ प्रैक्टिस करते रहें, तो इससे आप अपने फौजी बनने के सपने को बहुत ही अच्छे से पूरा कर सकते हैं। और एक अच्छा आपको मौका भी मिला है ना, जो बच्चे एज से बाहर हो गए थे, जिनका एज ख़त्म हो गया था, उनको भी मौका मिला है, तो वो भी काफ़ी अच्छे से अपने इस मौके का इस्तेमाल करके सिलेक्शन ले सकते हैं। तो आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, आप हमारे साथ जुड़ जाइए, हम आपको सारा का सारा चैप्टर भी करा देंगे, लास्ट में आपको ले चल के हम लोग प्रैक्टिस भी कराएंगे और लास्ट में आपको कुछ मॉक टेस्ट लगाने होंगे जिससे आप अपनी तैयारी को जांच सकें। ठीक है, तो ये सारी स्ट्रैटेजी आपको रखनी है। आगे मैं समय समय पे और भी चीज़ें बताता रहूँगा कि आपको कैसे करना है, कहाँ पे बच्चों को दिक्कत आ रहा है, कहाँ पे वाकई दिक्कत आता है, तो उसको आप लोग कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको रह रह के गाइड करता रहूँगा। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, आपको ऐसे ही वीडियोस हम लोग देते रहेंगे जिसमें कंप्लीट आपको हम लोग गाइड करेंगे कैसे करना है, क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। मैंने सी एच एस एल का भी एग्ज़ाम निकाला है, मैंने सी जी एल का भी एग्ज़ाम निकाला है। आप रेलवेज़ की बात करेंगे तो मैं एन टी पी सी का भी निकाला हूँ, और आपका एक एल पी आता है 2018 में मैं भरा था, उस समय मैं क्वालिफाइड तैयारी तो नहीं कर रहा था, बट उसमें मैं ए एल पी के लिए एलिजिबल नहीं था, उसको भी मैंने क्वालिफाई किया है। तो सारे एग्जाम्स का एक्सपीरियंस है मेरे पास, आपको मैं बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ें गाइड करूंगा। तो आप हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा, आप इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।